प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखिएगा आज हम क्या देखेंगे, आज हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री का क्वेश्चन और आंसर। ओके, तो आई होप सो कि आप लोगों ने इस लेसन का जो एक्सप्लेनेशन है उसका वीडियो देख लिया होगा। और अभी आइए हम लोग क्वेश्चन आंसर को देखते हैं। एक्सप्लेनेशन का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है हमारे चैनल पर, तो आप उसको जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप एक्सप्लेनेशन का वीडियो देख करके क्वेश्चन आंसर्स को देखोगे तो आपको इजीली सारे क्वेश्चन आंसर समझ में आएँगे। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने मैच द फॉलोइंग है ना, हमें यहाँ पे मैच करना है और इस चेन को कंप्लीट करना है। तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैंने डायरेक्टली आंसर्स लिखे हुए हैं। जैसे कि ये जो सीरस क्लाउड है ना, तो ये किसके साथ मैच होगा, हायर एल्टीट्यूड के साथ मैच होगा, क्योंकि ये सबसे ऊपर पाया जाता है। आप लोगों को पता होगा कि अगर एल्टीट्यूड के हिसाब से देखा जाए तो हम लोगों ने क्लाउड्स को तीन भागों में बांटा हुआ है। एक तो सात हजार से seven thousand to fourteen thousand metre के एल्टीट्यूड पर पाए जाते हैं बादल, है ना। उसके बाद फिर ये देखो दो हजार मीटर से दो हजार मीटर से सात हजार मीटर तक पाए जाते हैं, बराबर। और फिर दो हजार से कम वाले भी होते हैं, दो हजार मीटर से लेस वाले भी बादल होते हैं। तो ऐसे तीन टाइप है, ये आपके हाई एल्टीट्यूड होते हैं, ये मीडियम एल्टीट्यूड होते हैं और ये आपके लो एल्टीट्यूड वाले बादल होते हैं। तो ये जो है ना सीरस, ये किसमें आता है, ये इसमें आता है हायर एल्टीट्यूड वाले में। और ये किसका बना हुआ होता है, आप देखेंगे तो स्नो फ्लैग क्लाउड्स, यानी कि जो बर्फ के टुकड़े छोटे छोटे होते हैं ना, उनसे वो बना हुआ होता है। फिर अगर मैं क्यूम क्यूमुलोनिम्बस की बात करूँ तो भाई ये सबसे खतरनाक बादल है। क्यों मैंने इसको इतना खतरनाक बोला है, एक तो वो ये वाले में आता है, देखो इसमें ये वाले कैटेगरी लो वाले में आता है, ठीक है। और ये जानते हो इतना मतलब इसमें से ना कैसी साउंड निकलती है, जैसे बादल कैसे गरजते हैं, तो वो कौन से बादल होते हैं जो गरजते हैं, तो वो यही बादल होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद निम्बो स्टेटस, अब ये वाला जो बादल है ना स्टूडेंट, वो इसके ये जो एक क्यूमुलस बादल होता है उसके जस्ट ऊपर, ठीक है, ये आता है। और आप लोगों को अगर बताऊं तो ये तो लो एल्टीट्यूड में आता है, हम सभी को पता है। और ये कंटिन्यूअस रेनफॉल करने वाला बादल है निम्बो स्टेटस, इससे कंटिन्यूअसली रेनफॉल होते रहता है, ठीक है। फिर उसके बाद एल्टो क्यूमुलस, तो ये क्या है, ये मीडियम एल्टीट्यूड, यानी कि इसमें ये आएगा। और यहाँ पर क्या होता है, फ्लोटिंग क्लाउड्स होते हैं, यानी कि जो उसके क्लाउड्स है वो इधर से उधर फ्लोट करते रहते हैं, तैरते रहते हैं, ठीक है। तो ये है इसका उत्तर, आप देख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू, इसमें क्या है, choose the correct word from the brackets and complete the sentence, यानी कि आपको यहाँ पर, यहाँ पर भी मैंने डायरेक्टली आंसर लिखा हुआ है, तो करेक्ट वर्ड को चूज करना है और फिर उसके बाद कंप्लीट करना है। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, यानी कि पहला स्टेटमेंट, देखो यहाँ पे डायरेक्टली मैंने आंसर लिखा है तो मैं आपको पूरा ही एक साथ पढ़ के बताते जाती हूँ। द डैश मतलब वाटर होल्डिंग, देखो vapour holding capacity of air is dependent on the temperature of air, बिल्कुल सही बात है। जो वाटर वेपर को होल्ड करने की कैपेसिटी है किसी भी एयर की, वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, हमारे टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है, राइट। फिर the amount of, amount of vapour in one cubic metre of air shows the absolute humidity, बिल्कुल सही बात है। जब हम वन क्यूबिक मीटर, मान लो यहाँ पे वन क्यूबिक मीटर मैंने एयर ले लिया, अब इसके अंदर कितना वेपर है, जब हम इसका पता लगा रहे हैं, यहाँ पे टेम्परेचर वगैरह हम कुछ नहीं देख रहे, बस ये पता लगा रहे हैं कि ये जो क्यूबिक मीटर का मेरे पास क्या है, ये एयर का टुकड़ा है, इसमें कितना वेपर है, अगर मैं इसका पता लगा रही हूँ तो वो मेरा एब्सोल्यूट humidity हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है। फिर हम यहाँ पर रिलेटिव humidity की बात कर लेते हैं, तो ये क्या होता है देखिएगा, as, as relative humidity is less in desert areas the air is dry there, यानी कि जो रिलेटिव humidity है डेजर्ट एरियाज में वो क्या होती है, लेस होती है। सो देयरफॉर, यहाँ पर जो एयर है ना वो कैसा होता है, ड्राई होता है, ठीक है। देखो type of clouds are indicators of storm, यानी कि आंधी तूफान आने के सूचक कौन से, अ, ये होते हैं, कौन से बादल होते हैं, तो ये वाले होते हैं क्यूमुलोनिम्बस। मैंने आपको बताया था ना, अभी ऊपर ही तो बता रही थी। वो एक तो लो एल्टीट्यूड वाले में आता है और ये सबसे मतलब खतरनाक होता है, समझ लो, इसी से बिजली कड़कती है, बिजली कड़कती है ना बारिश के मौसम में, तो वो, वो यही बादल कड़काते हैं, ठीक है। In a free environment the condensation of the vapour present in the atmosphere takes place around the dust partic-, dust particles, ठीक है। मतलब कंडेंसेशन का जो प्रोसेस है वो कहाँ पर होता है, तो जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना उसके अराउंड में, अराउंड में होता है, ठीक है प्यारे दोस्तों। चलिए भाई, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर टू भी होता है कंप्लीट है हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पर। तो देखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ है, डिफरेंस बिटवीन। अब हमें यहाँ पर ना डिफरेंस बताना है। तो देखो पहला क्या दिया है, humidity एंड क्लाउड्स, यानी humidity और क्लाउड्स के बीच में क्या डिफरेंस होता है वो हम लोगों को यहाँ पर बताना है। तो चलिए फिर हम एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं humidity की। Humidity क्या होता है, तो it is the proportion of water vapour in the air, यानी कि आपका जो हवा है उसके अंदर वाटर वेपर कितना है उसी को हम क्या कहते हैं, humidity कहते हैं, ठीक है। और जो आपका ड्राइनेस या फिर डैम्पनेस है, ड्राइनेस यानी क्या होता है, सूखा, रूखा रूखा जो होता है वो, और डैम्पनेस यानी क्या होता है प्यारे बच्चों, नमी। तो ये जो है ना वो किसके ऊपर डिपेंड होती है, humidity के ऊपर डिपेंड होती है। इसीलिए देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि द ड्राइनेस और dampness of the air depends, यहाँ पे डिपेंड्स आएगा, लाइए मैं आपको लिख करके बता देती हूँ। एयर क्या लिखा है, dampness of the air depends on, यहाँ पे डिपेंड्स लिख लेना, ठीक है, डिपेंड्स ऑन humidity. समझ में आया? तो इस प्रकार से ये है। चलिए आगे चले। अब मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ जरा क्लाउड्स के बारे में। तो क्या होता है, क्लाउड जो है वो कैसे फॉर्म होते हैं, मतलब देखो कैसे फॉर्म होते हैं आपको पता होगा, मैंने आप लोगों को चैप्टर के अंदर भी बताया था, ठीक है, कि क्लाउड जो है जैसे मान लो वाटर वेपर उड़ उड़ करके ऊपर जा रहे हैं, अब ऊपर जाने के बाद क्या होगा, वो धीरे धीरे करके मतलब कंडेंसेशन वाला प्रोसेस होगा और ऐसे करके जो आपके बादल है वो बनते हैं, है ना, वो हवा में इधर से उधर फ्लोट करते रहते हैं। तो आइए हम जरा इसको पढ़ते हैं कि due to condensation fine particles, यानी कंडेंसेशन की वजह से क्या होता है, फाइन पार्टिकल्स जो है स्नो एंड वाटर के float in the air at a greater height, okay, they accumulate around dust particles in the air and become larger in size, यानी कि जो आपके डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उसके आसपास वो इकट्ठा हो जाते हैं, फिर वो धीरे धीरे करके बड़े, अ, मतलब बनते जाते हैं।
Their accumulation together is called a cloud. और जो पूरा वहाँ पे इकट्ठा हो गया इतने सारे पार्टिकल्स, तो उसी को हम क्या कहते हैं, क्लाउड कहते हैं, ठीक है। और ये जो क्लाउड्स है ना, इसको हम देख सकते हैं, it is visible, but अगर मैं humidity की बात करूँ तो humidity को देखा नहीं जा सकता है। तो दोनों में ये मेजर डिफरेंस होता है। फिर उसके बाद यहाँ पे और देख ले जरा, और क्या है इसके टाइप जरा देख लो। तो एब्सोल्यूट humidity और रिलेटिव humidity इसके दो टाइप हैं। और अगर मैं बादलों की बात करूँ तो अगर हम इसको ना एल्टीट्यूड के आधार पे बांटेंगे तो एक तो एकदम आपका हाई एल्टीट्यूड वाले बादल हो जाएँगे, दूसरा मीडियम और तीसरा लो, ठीक है। हाई क्या है, तो हाई में देखो यहाँ पे लिखा गया है कि there are mainly three types of clouds on the basis of their altitude. They are high clouds. High clouds कहाँ से कहाँ तक होते हैं, तो 7000 मीटर से 14000 मीटर तक के एरिया में पाए जाते हैं, ठीक है, मतलब जमीन से उतनी ऊंचाई पर। और जो मीडियम वाले हैं ना, इनका ये भी आप नोट कर लो, ये 2000 मीटर से, अ, 7000 मीटर तक का जो एल्टीट्यूड है वहां पर पाए जाते हैं। जबकि लो क्लाउड्स की अगर मैं बात करूँ तो ये ना 2000 से भी नीचे होते हैं, तो लेस देन 2000 मीटर, ओके। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर, समझ आया। चलो आगे चले, नेक्स्ट देखो यहाँ पे humidity एंड क्लाउड्स हमने देख लिया है। Now let us see the relative humidity and absolute humidity. अब ये रिलेटिव humidity क्या होता है, एब्सोल्यूट humidity क्या होता है, आइए मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो सबसे पहला पॉइंट अगर हम देखेंगे तो रिलेटिव humidity मैं आपको सबसे पहले अपने शब्दों में बता दूं। देखो एब्सोल्यूट humidity में हम क्या करते हैं ना, जैसे हमारे पास जो एयर है, अब उसमें देख रहे हैं कि वेपर कितना है, ठीक है। देखो यहाँ पे वही है कि it is the amount of water vapour in one cubic metre. मैंने वन क्यूबिक मीटर ले लिया एयर, अब और मैं उसमें देख रही हूँ कि उसके अंदर ना वेपर कितना है, that is my absolute humidity. जबकि रिलेटिव humidity क्या होता है, तो ये रेशियो होता है, किसका किसका रेशियो होता है, तो ये रेशियो होता है एब्सोल्यूट humidity और उसकी कैपेसिटी कितनी है उसको ऑब्जर्व करने की, मतलब एब्जॉर्ब करने की। वो देखो, it is the ratio between the maximum capacity of the air to hold the moisture at the given temperature and amount of water vapour actually recent, recent in the air. यानी कि सुनो होता क्या है, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था ना प्यारे बच्चों। देखो जैसे जो आपका एयर है उसकी कैपेसिटी कितनी है वेपर को होल्ड करने की और एब्सोल्यूट humidity कितनी है, ठीक है। तो जब हम इनका रेशियो लिखते हैं और फिर उसको 100 से डिवाइड करते हैं, that is our relative humidity, ठीक है प्यारे दोस्तों, समझ में आया। इसको हम किस में एक्सप्रेस करते हैं, परसेंटेज में एक्सप्रेस करते हैं, ठीक। और इसको हम किस में एक्सप्रेस करते हैं, तो it is expressed in grams. देखो ऐसे ग्राम पर क्यूबिक मीटर में इसको एक्सप्रेस, एक्सप्रेस किया जाता है। एंड यहाँ पे आगे देखेंगे जरा, तो due to the difference in the temperature, यानी टेम्परेचर में डिफरेंसेस के कारण the amount of water vapour changes, ठीक है, जो अमाउंट ऑफ वाटर वेपर है चेंजेस होता है, similarly relative humidity also changes, यानी कि अगर टेम्परेचर में डिफरेंस हुआ तो इसमें भी चेंजेस हमें देखने के लिए मिलते हैं। एंड यहाँ पर देखेंगे तो ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, distribution of land and water on earth and the season affect absolute humidity, यानी कि जो डिस्ट्रीब्यूशन है लैंड एंड वाटर का, अ, वो, अ, क्या करता है, जैसे मान लो वाटर, देखो अगर हम कोस्टल एरियाज में जाएंगे और वहाँ की एब्सोल्यूट humidity को चेक करेंगे तो वो अलग होगा, कंटिनेंटल एरियाज की एब्सोल्यूट humidity को चेक करेंगे तो वो अलग होगा, तो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। Next, relative humidity is more near coastal areas while it is less in desert areas, यानी कि याद रखना है आपको रिलेटिव humidity जो है वो कोस्टल एरियाज में ज़्यादा होता है, डेजर्ट एरियाज में कम होता है। एंड एब्सोल्यूट humidity की अगर मैं बात करूँ तो ये जो इक्वेटोरियल एरियाज होते हैं ना, ठीक है, वहाँ पर हमें ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा या फिर कोस्टल एरियाज में भी ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। लेकिन अगर आप पोल्स की तरफ जाओगे तो रिलेटिव एब्सोल्यूट humidity वो धीरे धीरे करके डिक्रीज होते जाता है, ठीक है। तो ये सारी बातें कुछ हैं मेन मेन पॉइंट जो आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखने हैं। ये है relative humidity and absolute humidity. I hope this is clear to all of you. Now let us see the next one, cumulus clouds and cumulonimbus clouds, ठीक है। अब ये दोनों भाई बहन है, मतलब दोनों वही हमारा इसी दो हज़ार से 2000 से कम वाले लो में ही आते हैं, ठीक है। तो आइए जरा हम देख लेते हैं। पहला पॉइंट कि जो क्यूमुलस क्लाउड्स है ना, due to the vertical flow of the air cumulus clouds are form, यानी कि जो क्यूमुलस क्लाउड्स हैं वो कैसे फॉर्म होते हैं, तो जो आपका एयर वर्टिकली ऐसे ऊपर ऊपर करके जा रहा है तो ऐसे करके ये फॉर्म होते हैं। और ये जो क्यूमुल-, क्यूम्यूलोनिम्बस क्लाउड्स है ये कैसे फॉर्म होता है, तो जब आपके ये क्यूमुलस क्लाउड्स, ओके, जब बहुत ज़्यादा ऊपर, मतलब देखो ये जो है ना, ये वाला जो क्लाउड है ना वो इसी से फॉर्म होता है। कैसे देखो, the vertical expanse of cumulus clouds in clouds increases so much that they turn into cumulonimbus clouds, यानी कि जब इसी का एक्सपांशन काफी ज्यादा हो जाता है तब ये इस वाले बादल में बदल जाते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने बोला ना दोनों भाई बहन है। फिर उसके बाद इनका जरा एल्टीट्यूड देख लेते हैं। तो अगर मैं बात करूँ क्यूमुलस वाले की तो इसका एल्टीट्यूड कितना होता है, 500 मीटर टू 600 मीटर, ठीक है, इनका एल्टीट्यूड होता है। और यहाँ पे इसका एल्टीट्यूड नहीं दिया है क्या, इसका भी एल्टीट्यूड लगभग इतना ही होता है, दोनों का सेम टू सेम, ठीक है। फिर cumulus clouds are grey in colour, यानी कि जो आपके क्यूमुलस क्लाउड्स हैं वो ग्रे कलर के होते हैं, जबकि ये कैसे होते हैं, तो ये जो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स है ना ये डेंस होते हैं पहली बात तो, और डार्क होते हैं, एकदम काले काले घने बादल होते हैं, है ना, उन्हीं से तो बद-, अ, ये बिजली चमकती है। They are huge and dome shape, यानी कि ये बड़े बड़े होते हैं और डोम शेप होते हैं, यानी ये गुंबद जैसा ऐसे बने हुए होते हैं। और ये कैसे होते हैं, ये ना पहाड़ों जैसे दिखाई देते हैं, ऊँचे नीचे पहाड़ों जैसा, ठीक है, ऐसे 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 करके। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो they are indicator of pleasant weather, यानी कि अगर आपको ये वाले बादल दिखे क्यूमुलस तो आप समझिएगा कि अच्छा वेदर है, ठीक है, सुहावना सा मौसम है। लेकिन ये दिखे तो भैया घर में जाकर के छुप जाना, क्योंकि ये इंडिकेटर है थंडर स्टॉर्म के, अब तो आने वाला है कोई तूफान, ये बादल दिखे तो समझ जाना। एंड ये बारिश नहीं लाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, बारिश कौन लेकर के आते हैं, तो जो हमने देखा था ना वो स्ट्रेटो निम्बस कुछ था ऐसे, ठीक है, वो, अ, कंटिन्यूअस, रुको मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, वो कंटिन्यूअस रेनफॉल लेकर के आते हैं। कहाँ गया, आओ, हाँ ये देखो निम्बो स्टेटस, ठीक है, ये कंटिन्यूअस रेनफॉल लेकर के आते हैं, जबकि ये जो क्यूमुलस वाले बादल है ना ये नहीं लाते, तो याद रख लेना आप लोग। फिर अगर मैं इसकी बात करूँ तो भैया इनके, इनका तो पूछ, पूछो ही मत आप, ठीक है, ये तो क्या क्या लाते हैं देख लो, इनके साथ साथ बिजली भी कड़कती है और तो और पत्थर भी बरसते हैं, बा, बारिश भी होगी, पत्थर भी आएँगे, बिजली भी चमकेगी, तो ये इनका मामला है, पूरा आंधी तूफान ला देंगे पूरे पृथ्वी के ऊपर, ठीक है, तो ये इनका है। चलिए देख लीजिए यहाँ पे दोनों का डिफरेंस हमने बता दिया है, क्यूमुलस क्लाउड्स और ये जो दूसरा वाला था उसका भी, ठीक है, दोनों का डिफरेंस मैंने बता दिया है, तो आप लोग देख सकते हो अच्छे से। मैं दोनों को दिखा दूं एक बार, लो स्क्रीनशॉट लेने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि पीडीएफ तो आपको मिल ही जाता है, ठीक है। चलिए फिर भी लेना चाहते हो तो ले लो, मैंने दिखा दिया है। अब हम आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये सारे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर आप लोगों को लिखने हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि why is the air in region dry, मतलब देखो किसी एक पर्टिकुलर रीजन में जो हमारा एयर है वो ड्राई क्यों होता है। तो आइए देखते हैं पहला point, the dryness of the air in a region किसके ऊपर, मतलब जो हमारा ड्राइनेस है और किसी भी रीजन में एयर का वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो वो डिपेंड करता है proportion of water vapour in the air that is humidity, यानी humidity के ऊपर वो डिपेंड करता है, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो dry air means it has no water vapour. Dry air का मतलब क्या होता है, वो एयर जिसमें वाटर वेपर ना हो, ठीक है। When humidity in the air, जब हमारे एयर में humidity कितना होता है, जीरो का, जीरो ग्राम पर क्यूबिक मीटर, तो फिर हम क्या कहते हैं कि जो हमारा एयर है ना वो कैसा है, ड्राई है, ठीक है। याद रखना, हम एयर को ड्राई कब बोलेंगे, जब humidity कितनी हो, जीरो ग्राम क्यूबिक मीटर। अगर उसके अंदर हो ही ना कुछ humidity, ठीक है, वाटर वेपर, तो फिर हम उसको बोलेंगे एयर कैसा है, सूखा सूखा, इसके अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। देखो कोल्ड रीजन में क्या होता है, जो एयर है वो ठंडा होता है, इसी कारण जो वेपर होल्डिंग कैपेसिटी है वो भी क्या होती है, कम होती है एयर की। देयरफॉर इन सम रीजंस क्या होता है, specially at high altitudes the air is dry, यानी कि जो हाई एल्टीट्यूड्स होते हैं वहां पर हमें ड्राई देखने के लिए मिलता है एयर। ओके, समझ में आया, तो ये है इसका आंसर, ठीक है प्यारे दोस्तों। आइए how humidity major, चलिए बताइए humidity को हम कैसे मेजर करते हैं, तो इसको हम मेजर करते हैं ग्राम पर क्यूबिक मीटर में। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ग्राम पर क्यूबिक मीटर, ठीक है। ऐसे करके ग्राम को किसको मेजर किया जाता है, humidity को मेजर किया जाता है। So please keep in your mind. आप बोलेंगे इधर तो ऐसे लिखा है, इधर आपने ऐसे लिख दिया, तो देखो ये जो क्यूबिक है ना, क्यूबिक, इसको इन लोगों ने सिर पे चढ़ा दिया, मैंने यहाँ पे लिख दिया, आप भी चाहो तो इसके सिर पे चढ़ा दो, चलेगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो ऐसे करके लिख सकते हो। आओ अगला क्वेश्चन देखेंगे, सी वाला। इसमें क्या दिया है कि what are the pre requis prerequisites for condensation, यानी कि कंडेंसेशन के लिए ना जैसे प्री रिक्विजिट्स का मतलब क्या हुआ, जैसे कंडेंसेशन अगर करवाना है, मान लीजिए होना है, तो कौन-कौन से सिचुएशंस होने चाहिए, ये होने के लिए क्या-क्या पहले होता है तब जाके ये कंडेंसेशन परफॉर्म होता है ना। अगर उस टाइप का वातावरण बनेगा, वैसा एनवायरनमेंट बनेगा, तब तो ये क्रिया हो पाएगी। ओके, तो वो चीज़ हम लोगों को यहाँ पर बताना है। तो आइए बच्चों हम जरा समझते हैं। पहला पॉइंट है आपका कि condensation refers to the process of changing of water vapour in the air into water droplets. सबसे पहली बात की ये जो आपका कंडेंसेशन प्रोसेस है, इस ये क्या होता है, तो इसमें जो आपका वाटर वेपर है ना वो किसमें चेंज हो जाता है, वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज होता है। मैंने आपको पूरा, अ, लेसन के अंदर आपने देखा होगा एक्सप्लेनेशन में, मैंने आपको वो ग्लास लेकर के समझाया भी था अच्छे से, ठीक है, ग्लास में बर्फ डाल करके, आप भी डाल करके देख लेना। तो उसी को हम कंडेंसेशन कहते हैं, राइट। तो कंडेंसेशन के लिए कौन-कौन से प्री रिक्विजिट्स होने चाहिए, देखो पहला, the temperature of the air should be less due to due to which its vapour holding capacity reduces. Temperature कम होना चाहिए। देखो ना, जब आपका वाटर, जब मान लीजिए एयर के अंदर जो वेपर है, जब वो ठंडे के संपर्क में आते हैं तभी तो वो जमने लगता है, वाटर ड्रॉपलेट्स बनता है। तो वही बात है। दूसरी चीज कि when the vapour holding capacity reduces, यानी जब आपकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है, the relative humidity of the air becomes hundred percent, okay, and the vapour starts condensing. आप याद रखना, जब आपका रिलेटिव humidity कितना होगा, हंड्रेड परसेंट होगा ना। अगर, अरे मैं आपको बताऊँ, वाटर ये रिलेटिव humidity अगर हंड्रेड परसेंट हुआ तो आप समझ जाना कि इस टेम्परेचर पे आप क्या होगा, यानी इस कंडीशन में जो हमारा, अ, वो वेपर है वो हो जाएगा अभी कंडेंस, यानी कि वाटर ड्रॉपलेट में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे moreover the temperature of the air at this time should be at dew point, मतलब जब ये टेन परसेंट हंड्रेड परसेंट होता है ना तब की बात की जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे D, what is a cloud, write its types, यानी कि क्लाउड क्या है एंड आपको क्लाउड्स के जो अलग-अलग टाइप्स है ना उन्हें यहाँ पे लिख करके बताना है। Now what is cloud, बताएँगे सब लोग क्या होता है। तो ये कंडेंसेशन प्रक्रिया के फलस्वरूप हमें क्लाउड देखने के लिए मिलता है। देखो, due to condensation fine particles, particles of snow and water float in the air at a great, रुको, float in the air at a great height, यानी कि कंडेंसेशन की वजह से जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं स्नो और वाटर के, वो फ्लोट करते रहते हैं, यानी तैरते रहते हैं, राइट। एंड दे एक्यूमुलेट, फिर वो इकट्ठा हो जाते हैं किसके आसपास में, डस्ट पार्टिकल्स के आसपास में, and became larger in size, वो बड़े हो जाते हैं। और फिर उसके बाद when the air cools to the dew point, जब आपका एयर ड्यू पॉइंट पे आ जाता है, यानी कि आप समझो रिलेटिव humidity आपका हंड्रेड परसेंट हो जाता है, then it becomes saturated. If the temperature reduces then the vapour turns into water droplets, और फिर उसके बाद जो, अ, वेपर है वो वाटर ड्रॉपलेट में चेंज होने लगता है। As this water droplets are lighter in the weight, यानी कि जो वाटर ड्रॉपलेट्स है ना, वो कैसे होते हैं, थोड़े हल्के होते हैं, तो इसी कारण क्या होता है, वो तैरने लगते हैं, राइट, और फिर ये बादल बना लेते हैं। This means that clouds are a form of condensation at higher elevation. तो इससे हमने क्या समझा कि ये जो आपके क्लाउड्स है ना, ये क्या है, ये कंडेंसेशन का ही परिणाम है, मतलब कंडेंसेशन का ही एक फॉर्म है जो हायर एलिवेशन में यानी हाई एल्टीट्यूड पे हमें ये देखने के लिए मिलते हैं। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो यहाँ से यहाँ तक में, यहाँ से लेकर के यहाँ तक में हमने किसके बारे में बताया, तो हम लोगों ने अभी क्लाउड्स के बारे में बताया कि क्लाउड जो है वो कैसे फॉर्म होते हैं, ये बता दिया। अब हमें क्या मतलब क्लाउड्स क्या होता है, क्या, कैसे होता है, ये सारी चीजें हमने बता दी। अब यहाँ पे इसका टाइप बताना था ना, तो अगर आप देखोगे वैसे तो क्लाउड्स के दस टाइप है। कितने टाइप है भैया, दस टाइप है, लेकिन अब दसों के दसों को आपको एक्सप्लेन नहीं करना है। वो जो तीन हमने मेजरली देखा था ना, उसी को आप एक्सप्लेन कर दो और फिर उन तीनों के अंदर जो अलग अलग टाइप के बादल आते हैं उनका नाम लिख देना, दैट इज इनफ. ओके, तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं आपको बताऊं अगर, तो सबसे पहले पहला हाई क्लाउड्स होते हैं जो कितने मीटर पर होते हैं, जमीन से अगर देखोगे तो सात हज़ार से चौदह हज़ार मीटर तक ऊंचाई पर होते हैं। और ये जो आपके क्लाउड्स है ना, वो जनरली देखा जाए तो आइस पार्टिकल्स के बने हुए होते हैं और इनको हम क्लासिफाई कर सकते हैं थ्री टाइप में। थ्री टाइप के दो टाइप देखो, एक तो सीरस क्लाउड, फिर दूसरा सीरो क्यूमुलस, और यहाँ पे देखेंगे तो सीरो स्ट्रेटस क्लाउड्स। ठीक है, तो ऐसे करके हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। दूसरा हम बात करेंगे तो मीडियम क्लाउड्स होते हैं जो 2000 मीटर से 7000 मीटर के एरिया में पाए जाते हैं, एल्टीट्यूड की बात की जा रही है। और इनको भी हम क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। देखो एल्टो क्यूमुलस और एक होता है alto stratus strate stratus cloud. फिर लो क्लाउड की बात करेंगे जो लेस देन 2000 मीटर की ऊंचाई पर होते हैं एंड ये बने हुए होते हैं, देखिएगा आ, मतलब इसके अंदर पांच टाइप के क्लाउड्स आ जाते हैं। कौन कौन से, एक तो आएगा आपका स्ट्रेटो क्यूमुलस, दूसरा है स्ट्रेटस, फिर तीसरा निम्बो स्ट्रेटस जिससे कंटिन्यूअस रेनफॉल होता है। देखो कुछ कुछ मेन मेन बादल है जो आपको याद रखना ही है। ओके, तो ये कंटिन्यूअस रेनफॉल कौन करवाता है, निम्बो स्ट्रेटस। ओके, और क्यूमुलस की वजह से क्या होता है, प्लीजेंट वेदर होता है, प्लीजेंट वेदर यानी अगर ये रहा ना, आप समझ जाना कि बड़ा मौसम सुहावना होने वाला है, है ना, है मौसम बड़ा बेईमान। ठीक है, तो मौसम कब बेईमान होता है? <laughs> मौसम ना इसी टाइम पे बेईमान होता है, है ना। आप लोगों ने गाना सुना होगा कि है मौसम बड़ा बेईमान, ठीक है, तो वो उसी टाइम पे होता है, आप समझ जाना। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे क्यूमुलोनिम्बस, इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, तो इसमें ये होता है कि ये भैया अब तूफान आने वाला है। ठीक है, सुहाना मौसम हुआ था ना, सुहाना मौसम हो समझ लेना, उसके बाद तो तूफान ही आएगा, क्योंकि यही बादल ये बन जाते हैं और ये जब बन गए तो फिर, फिर समझ लो आंधी तूफान आपके यहाँ पे आना तो तय है। ठीक है, तो ये है क्या है, अलग अलग टाइप के मैंने बादल भी बता दिए, सब कुछ बता दिया। Now let us see the next one, which type of clouds give rain. अब आपको ये बताना है कि कौन से टाइप का जो ये है मतलब बादल है जो बारिश करवाता है। तो आइए देखते हैं, पहला the clouds which give rain are as follows. कौन कौन से है? पहला पॉइंट देखिएगा, the term nimbus indicates that clouds bring rain. देखो यहाँ पर क्या बोला है कि which type of clouds give rain. तो हमें तो पता है कि वो जो हमारा निम्बोस्ट्रेटस वाला बादल है वो बारिश करवाता है। तो आइए उसी के बारे में थोड़ा सा अच्छे से डिफाइन करके लिख देते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, ये जो निम्बस है इसका मतलब क्या होता है कि क्लाउड्स ब्रिंग रेन, ठीक है। For example nimbostratus clouds, okay, इसका लेयर कैसा होता है, थिक होता है एंड ये ग्रे कलर का होता है, मतलब हल्का जो राख कलर होती है ना उसके कलर का होता है। एंड कॉज, इनकी वजह से क्या होता है, कंटिन्यूअस रेनफॉल होता है, राइट। और कभी-कभी इसकी वजह से स्नोफॉल भी हो सकता है, यानी बर्फबारी भी हो सकती है। और क्यूमो, cumulonimbus clouds bring rain with storm and sometimes hailstones, यानी कि ये वाले जो बादल है जो सबसे नीचे होते हैं, ठीक है, इनकी वजह से तूफान भी आ सकते हैं, एज वेल एज कभी-कभी ये पत्थर पड़ते हैं ना आसमान से, वो पड़ सकते हैं। But such type of rain does not last long. लेकिन एक बात है कि ये वाला जो बादल है जो बारिश करवा रहे हैं वो ज़्यादा देर तक नहीं होता, तो ये एक अच्छी बात है, क्योंकि अगर ज़्यादा देर, देखो कंटिन्यूअस जो रेनफॉल है ना वो हमारा उससे होता है निम्बो स्टेटस से, ठीक है, बाकी इससे नहीं होता, ये ज़्यादा देर तक नहीं रहता है, थोड़े देर तक। हम देखते हैं ना बिजली ज़्यादा नहीं चमकती है, थोड़े टाइम तक ही चमकती है, और आंधी तूफान भी आता है ना तो वो भी ज़्यादा देर तक नहीं आता रहता है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि on what does the percentage of relative humidity depend, मतलब परसेंटेज ऑफ रिलेटिव humidity के बारे में आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो इसका आंसर आइए मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती हूँ प्यारे बच्चों, आइए let us see the answer. तो यहाँ पे थोड़ा सा ये आगे पीछे इसके फॉर्मूले हो गए हैं, बट don't worry, मैं आपको लिख करके बता दूँगी, चिंता वाली कोई बात नहीं है। देखिए होता क्या है, पहली बात तो ये है कि सबसे पहले आप ये बताओगे कि रिलेटिव humidity क्या होता है। तो देखो ये होता है कि the amount of water vapour present in air can be expressed as a percentage of the amount needed for saturation at the same temperature and same volume, it is expressed in percentage, ठीक है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप लिख लोगे, ओके। रुको मैं अगर आपको बताऊँ तो यहाँ पर आओ पहले, it is expressed in percentage, okay. तो यहाँ पर ना एक्सप्रेस्ड के बाद इसको मैं काट देती हूँ, ठीक है, और फिर मैं यहाँ पे ना प्यारे बच्चों परसेंटेज लिख देती हूँ, ठीक, इसके बगल में देखो इट इज एक्सप्रेस्ड इन, कुछ ज्यादा ही मोटा हो गया ना, थोड़ा सा इसको पतला कर देते हैं, ओ ओ ओ ओ चलिए, it is expressed in percentage, ठीक। चलो यहाँ तक आप लिख लोगे, फिर उसके बाद आपको फॉर्मूला इधर लिख करके बताना पड़ेगा कि रिलेटिव humidity का फॉर्मूला क्या होता है, है ना। ये तो हमने ये एक्सप्लेनेशन इसका एक्सप्लेन कर दिया, अब आपको यहाँ पे फॉर्मूला भी लिखना है। तो आइए मैं जरा आपको फॉर्मूला लिख करके बताती हूँ। Now let us see the formula.
तो आपका जो रिलेटिव humidity है ना, यहाँ पे आपको लिखना है रिलेटिव humidity, जिसको हम जनरली क्या करते हैं प्यारे बच्चों, परसेंटेज में दिखाते हैं। तो आप ना यहाँ पे परसेंटेज डाल लेना ऐसे करके ब्रैकेट में, ओके। फिर उसके बाद मैं क्या करूँ, उसके बाद यहाँ पे इक्वल का साइन लगा देना, फिर ऊपर लिखना एब्सोल्यूट humidity, एब्सोल्यूट humidity, ठीक है, ऐसे करके लिख लेना। और नीचे क्या लिखोगे बता रही हूँ आप लोगों को, देखिए नीचे आपको लिखना है प्यारे दोस्तों वेपर होल्डिंग कैपेसिटी, ठीक है, यहाँ पे आप लिखोगे वेपर होल्डिंग कैपेसिटी और फिर ना इसको मल्टीप्लाई कर देना हंड्रेड से, कैपेसिटी इनटू हंड्रेड। तो ये इसका फॉर्मूला हो गया। ओके, बात समझ में आई। और मैं ना इनको यहाँ से हटाई देती हूँ, ये जो है ना ये पूरा कैंसिलेशन कर देती हूँ, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मूला पूरा इधर से उधर हो गया था ना, उल्टा पुल्टा हो गया था, इसीलिए। रुकिए एक मिनट, कहाँ गया, आ जाओ, ठीक है, रुको, इसको मैं यहाँ से मिटा देती हूँ, ठीक। और इसके आगे का एक्सप्लेनेशन मैं आपको बता देती हूँ। यानी सबसे पहले आपको क्या करना है, जो रिलेटिव humidity है ना उसके बारे में आपको पहले तो एक्सप्लेन करना है, जैसे मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन करके आप लोगों को बताया। फिर उसके बाद जो इसका फॉर्मूला होता है उसे आप लिख देना, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये हमने हमारे चैप्टर के अंदर भी देखा था कि रिलेटिव humidity को कैसे आ, किया जाता है कैलकुलेट, ठीक। और फिर उसके बाद अभी इसके आगे का एक्सप्लेनेशन आप इसके अंदर ये ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो आइए जरा हम इसको फटाफट से समझ लेते हैं। तो देखिए इसमें क्या होता है कि due to the difference in temperature, temperature के डिफरेंस की वजह से क्या होता है, the amount of water vapour changes, ठीक है। मतलब अगर टेम्परेचर में डिफरेंसेस रहेंगे ना तो जो आपका वाटर वेपर का अमाउंट है ना उसमें भी हमें चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है प्यारे दोस्तों। अच्छा अब चलो आगे बढ़े थोड़ा, आगे देखो क्या लिखा है कि similarly relative humidity also changes, यानी कि आप सोचो ना अगर वाटर वेपर चेंज हो रहा है तो जो रिलेटिव humidity है उसमें भी चेंजेस देखने मिलेंगे। And this means that the percentage of relative humidity depends on the temperature. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपका रिलेटिव humidity का परसेंटेज है ना वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, it depends on the temperature. यानी अगर टेम्परेचर में डिफरेंसेस हुए देन डेफिनेटली यहाँ पे भी आप टेम्परेचर मतलब यहाँ पर भी आप डिफरेंसेस देखने देखने मिलेगा, ठीक है। एग्जाम्पल देख लीजिएगा, ए और बी दोनों एग्जाम्पल्स मैंने लिए हुए हैं, अच्छे से देख लो इसको। पहला पॉइंट की the relative humidity is more in the morning, यानी कि मॉर्निंग या फिर नाइट की मैं बात करूं तो इसमें क्या होता है, जो आपका रिलेटिव humidity है ये ज्यादा होता है, जबकि आफ्टरनून में क्या होता है कि जो हमारा रिलेटिव humidity है वो डिक्रीज होने लगता है, बराबर, क्योंकि टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो ऐसा क्यों होता है, दिस इज बिकॉज क्योंकि moisture holding capacity of the air increases when the temperature is high, यानी जब टेम्परेचर हाई होता है, हाई होता है तो जो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी है इंक्रीज हो जाती है एयर की, ठीक है, क्योंकि ज्यादा गर्म होगा ना वो, तो फिर वो मतलब मॉइस्चर को करेगा, क्या करेगा, होल्ड करेगा। नेक्स्ट है, यहाँ पे ये भी समझ लेते हैं कि जो आपका रिलेटिव humidity है वो मोर होता है, कहाँ पर ज्यादा होता है, कोस्टल एरियाज में ज्यादा होता है, है ना।
So the air is moist, okay, while in desert area, desert area में क्या होता है, जो आपका रिलेटिव humidity है वो लेस होता है as temperature is very high, okay. तो ये है प्यारे दोस्तों इसका आंसर, आप देख लेना अच्छे से। पहले तो आपको इसे डिफाइन करना है, ये तो सिंपल है, आप इसको बता सकते हो, एंड आफ्टर that यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दे करके बता देना और उसके बाद आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर फाइव पे। ये रहा आपका फिफ्थ क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा हुआ है कि गिव जियोग्राफिकल रीजंस, यानी कि यहाँ पर आपको जियोग्राफिकल रीजंस देने हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि clouds float in the sky, यानी जो आपके बादल है ना वो क्या करते हैं, आकाश के अंदर फ्लॉट करते रहते हैं, यानी कि यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ, इस प्रकार से वो घूमते रहते हैं। तो अब इसके पीछे का कारण हम जरा बता देते हैं। तो देखिएगा, because of condensation, यानी जब कंडेंसेशन वाला प्रोसेस होता है तो जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं आइस एंड वाटर के, है ना, float in the air at a greater height, they accumulate around dust particles, यानी वो डस्ट पार्टिकल्स के आसपास में इकट्ठा हो जाते हैं, राइट। और फिर ये लार्जर साइज में, मतलब इनका साइज जो है वो बढ़ जाता है, राइट। फिर their accumulation together is called a cloud, यानी जब ये पूरा एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं तो ये जो एक्यूमुलेशन है इसको हम क्या कहते हैं, क्लाउड के नाम से जानते हैं। Because of vertical flow of the wind they float in the atmosphere, ठीक है। यानी क्या होता है कि ये वर्टिकल फ्लो होता है विंड का, ओके, तो इसलिए ये एटमॉस्फेयर में क्या करते हैं, आ, मतलब ऐसे फ्लॉट करते रहते हैं। जैसे कि अगर मैं काइट की बात करूँ तो काइट कैसे ऊंचाई पे जाने के बाद इधर से उधर घूमने लगता है, ठीक उसी प्रकार से बादलों के साथ भी ऐसा होता है। तो ये है इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि the proportion of relative humidity changes according to altitude, यानी कि जो रिलेटिव humidity का प्रोपोर्शन है वो चेंज होता है according to its altitude, altitude के हिसाब से। तो क्या ये बात सही है? तो आइए हम जरा समझ लेते हैं इसका आंसर इतना बड़ा, हाँ बिल्कुल इतना बड़ा है, ठीक है। तो आइए मैं आपको एक एक पॉइंट जरा एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो पहला पॉइंट है यहाँ पे कि relative humidity is the ratio. सबसे पहले तो आपको एक्सप्लेन करना है कि what is the relative humidity. तो रिलेटिव humidity क्या होता है आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है प्यारे दोस्तों। जो अभी अभी मैंने आपको ऊपर बताया था ना, वही चीज आप यहाँ पर भी लिख सकते हो। अब यहाँ पे कुछ और नहीं लिखा है, उसी बात को यहाँ पे लिख दिया गया है। इसका फॉर्मूला हमें पता है कि relative humidity which is equal to क्या होता है, absolute humidity upon vapour holding capacity into hundred. तो वो आप लिख लेना। तो सबसे पहले तो उसको आप एक्सप्लेन कर दोगे, उसका डेफिनेशन, उसका मीनिंग बता दोगे। एंड आफ्टर that देखिएगा सेकेंड पॉइंट कि due to the difference in temperature the amount of water vapour changes, similarly relative humidity also changes. यानी कि अगर टेम्परेचर में डिफरेंस हुआ तो जो वाटर वेपर है उसमें भी चेंजेस होंगे और इसकी वजह से humidity भी चेंज होगी, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। As one goes at higher altitude the temperature also reduces, यानी जब हम हायर एल्टीट्यूड पे जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं जो टेम्परेचर है वो रिड्यूस होने लगता है, ठीक है, इसीलिए जो वेपर होल्डिंग कैपेसिटी है वो भी कम होने लगती है। This means that the relative humidity is more as the temperature is less. जब टेम्परेचर लेस होगा तो रिलेटिव humidity क्या होगा, ज्यादा होगा। सिमिलरली एट लेसर एल्टीट्यूड, यानी कि कम ऊंचाई पर the temperature is more so the relative humidity is less as the vapour holding capacity is more, thus the proportion of relative humidity changes according to the altitude. Okay, तो ये है प्यारे बच्चों आप लोगों का सही आंसर। अच्छे से इसको देख लो और बता देना कहीं पे कुछ भी डाउट हो तो, ठीक है। चलिए, वैसे तो मैंने लेसन के अंदर भी ये एक्सप्लेन किया था। एयर बिकम्स सैचुरेटेड, अब इसके पीछे का कारण बताना है कि एयर बिकम्स सैचुरेटेड, इसका मीनिंग क्या होता है। इसका सिंपल सा अगर मैं मतलब बताऊं आप लोगों को तो मान लीजिए कि ये आपका एयर का टुकड़ा है, ठीक है। अब इसकी कैपेसिटी कितनी है, इसकी कैपेसिटी जितनी है वेपर को होल्ड करने की, अगर उतना वेपर इसके अंदर मौजूद है देन हम क्या बोलेंगे कि ये जो एयर है वो सैचुरेटेड है, यानी हो चुका है, अब इसका काम तमाम हो चुका है, अब इससे ज़्यादा वो और वेपर नहीं ले सकता, ठीक है। तो ये होता है इसका मतलब। अब आओ जरा हम इसको किताबी भाषा में समझ लें कि आंसर हमें कैसे लिखना है। अब ऐसे थोड़े ना आंसर ऐसे बना करके लिखोगे, आपको लिखना तो पड़ेगा प्रॉपरली, टीचर को समझाना पड़ेगा कि क्या है क्या नहीं है। तो पहला पॉइंट क्या लिखोगे कि the capacity of the air to hold water vapour is called the moisture holding capacity which changes according to the temperature of the air. यानी कि अगर टेम्परेचर चेंज होगा हमारे एयर में, ठीक है, एटमॉस्फेयर का, तो फिर जो ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है this will also change, right. Okay, when the air cools down, जब एयर ठंडा होता है तो जो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी है, राइट, उसमें भी वो भी हमारा रिड्यूस होता है इन कॉन्ट्रास्ट। और अगर इसका यही दूसरा अपोजिट वाला हिस्सा देखें तो जब हमारा, मतलब देखो, जब ये ठंडा हो रहा है, जब ठंडा हो रहा है तो जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो रही है, जब गर्म होगा तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगा, राइट। तो वही है, the moisture holding capacity of warmer as warmer air is more compare to cold air, but sometimes, sometimes क्या होता है, at a certain temperature the moisture holding capacity of air becomes किसके इक्वल हो जाता है, becomes equal to the proportion of moisture present in it. मतलब जितना उसको होल्ड, मॉइस्चर को होल्ड करने की कैपेसिटी है उतना मॉइस्चर उसके अंदर प्रेजेंट है, राइट। तो इसी को हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, सैचुरेशन कहते हैं। सैचुरेटेड यानी कि जो हमारा एयर है वो सैचुरेटेड है, ठीक है। एग्जाम्पल आप देख लीजिए, व्हेन द एब्सोल्यूट humidity कितना है, 15 ग्राम है, और फिर उसके बाद इसकी जो कैपेसिटी है ना वो भी कितना है, 15 ग्राम पर क्यूबिक मीटर। देन, देन वहां पर जो रिलेटिव humidity है ना वो कितना हो जाएगा, 100%। इसका मतलब क्या हुआ कि the air is saturated. Okay, clear हुआ आप सभी लोगों को? तो ये है इसका आंसर। ये एग्जाम्पल दे करके बता देना। अरे सुनो ना, ये हम रिलेटिव humidity निकाल रहे हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, एब्सोल्यूट humidity को ऊपर लिखा जाता है और इसकी जो कैपेसिटी है इसको हम नीचे लिखते हैं, इंटू 100 करते हैं। अब जरा सॉल्व करो, absolute humidity is also 15, this is also 15 and multiplied by 100, इससे ये कट गया तो कितना आया, 100% आया कि नहीं। ओके, तो हम इस कंडीशन में क्या बोलेंगे कि एयर जो है वो सैचुरेटेड है, ठीक है। अच्छा।
अगला क्वेश्चन देखिएगा डी वाला, देखो इसमें क्या लिखा है कि cumulus clouds change into cumulonimbus clouds, ठीक है। तो आइए जरा हम इसके बारे में भी बता देते हैं, इसका भी रीजन बता देते हैं। तो देखो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप समझो ना ये दोनों भाई बहन है, जैसे ये समझ लो बहन है तो ये इसका भाई है, यानी कि बहन से ही ना पहले ये आता है, ठीक है, और यही वाला जो बादल है ना वो इसमें चेंज हो जाता है, ओके। तो आइए जरा हम इसको समझते हैं। पहले हम इसकी बात करेंगे, क्यूमुलस क्लाउड जो है इसकी बात करेंगे। तो ये कहाँ पर पाया जाता है देखिएगा, ये 500 मीटर से 600 मीटर के एल्टीट्यूड पे पाया जाता है, बराबर। और ये कैसे फॉर्म होता है, तो वही एयर में मैंने आपको बताया ना बादल कैसे बनते हैं वैसे ही बनता है। इसका कलर देख लेंगे जरा कैसा होता है, तो ग्रे कलर का होता है। और, और एक और बात सुनिएगा, ये ह्यूज भी होता है और डोम शेप का होता है, यानी गुंबद के आकार का होता है, ठीक है। अच्छा फिर आगे चलो जरा, फिर देखो क्या होता है कि as the vertical expanse of this clouds, यानी जब इसका वर्टिकल एक्सपांशन होता है ना तो ये क्या होता है, इंक्रीज होने लगता है और फिर जाके ये जो क्यूमुलस क्लाउड्स है ये हमारा क्यूम्यूलोनिम्बस क्लाउड्स में चेंज हो जाता है, है ना। और फिर ये कैसे होते हैं, ये डेंस होते हैं, डार्क होते हैं और ये माउंटेन यानी पहाड़ी के जैसा होते हैं, बराबर। और इनकी वजह से क्या होती है, काफी ज्यादा बारिश वगैरह होती है, तूफान भी आता है और ये हेल स्टोन्स यानी कि, अ, जो पत्थर है वो भी इसकी वजह से गिरते हैं। समझ में आया? तो ये था इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे, सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चंस, यानी कि यहाँ पर ना अभी कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके सॉल्यूशन आप लोगों को यहाँ पर बताने हैं, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो आइए मैं आपको बताऊं, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, ये है इसका क्वेश्चन, ठीक है। अच्छे से देखो और फिर इसका आंसर देना। वैसे तो मैंने यहाँ पे सॉल्यूशन बताया बट फिर भी आपको एक बार एक्सप्लेन करती हूँ। नाउ लिसन केयरफुली। टेम्परेचर है 30 डिग्री, ठीक है, और जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है ना आपके एयर की, वो कितनी है, वो है 30.37 ग्राम पर क्यूबिक मीटर। और अगर एब्सोल्यूट humidity कितना है, 18 gram per cubic metre, then what would be the relative humidity. अब आपको यहाँ पर रिलेटिव humidity बताना है प्यारे दोस्तों। तो सारी चीजें पहले आप लिख दोगे कि टेम्परेचर कितना है, water holding capacity is this and the absolute humidity is 18 gram uh, per cubic meter, then you have to find the relative humidity. Now what is relative humidity? So relative humidity का फॉर्मूला ये होता है जिसको हम परसेंटेज में जनरली कैलकुलेट करते हैं। एब्सोल्यूट humidity को ऊपर लिखेंगे, नीचे क्या आता है वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, और फिर इसे हमें मल्टीप्लाई करना होता है स्टूडेंट्स 100 से, ठीक है। तो एब्सोल्यूट humidity को हमने ऊपर लिखा और जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी था उसको हमने नीचे लिखा एंड मल्टीप्लाई कर दिया हमने इधर 100 से। तो जब आप इसको पूरा सॉल्व करोगे then you will get 59.27%, okay. तो ये हमें क्या मिला, एब्सोल्यूट humidity, रिलेटिव humidity मिल चुका है। बस ऐसे ही करना है, वैल्यूज पुट करके सॉल्यूशन कर दो, आपका सवाल खत्म। तो लास्ट में आंसर लिख देना कि जब टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस होगा तो फिर जाके ये सारी चीजें हमें देखने के लिए मिलेंगी, रिलेटिव humidity इतना होगा 59.27%, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम देख लेते हैं। इसमें क्या है, इसमें यह है कि जब आपका, अ, what would be the absolute humidity of air 1 cubic metre, यानी कि 1 क्यूबिक मीटर आप लोगों ने ये जो एयर है इसको लिया हुआ है, ओके। तो एयर कंटेन्स, एयर में कितना ग्राम ये, ये है आपका वेपर कितना है, तो 4.08 ग्राम। ओके, तो 0 डिग्री आपका टेम्परेचर है, 0 डिग्री सेल्सियस। तो आपको यहाँ पे बताना क्या है कि what would be the absolute humidity. Okay, absolute humidity बताना है। तो देखो बच्चों ध्यान से सुनना, 0 डिग्री टेम्परेचर दिया गया है, ओके, और यहाँ पर जो उसका एयर के अंदर कितना वेपर है वो भी इन्होंने बता दिया है। तो एब्सोल्यूट humidity क्या होता है, यही तो होता है कि जो आपका 1 क्यूबिक एयर है, 1 क्यूबिक मीटर एयर है, उसके अंदर कितना वेपर है, वही तो हमारा एब्सोल्यूट humidity होता है। बताया था ना मैंने आप लोगों को। तो इसमें आपको ज्यादा सोचना ही नहीं है, यही आपका आंसर हो जाएगा। देखो यहाँ पे इसका आंसर वही लिखा है, यही लिखा है ना, 4.0 ग्राम पर cubic metre is your answer. ये है आपका एब्सोल्यूट humidity. तो बस इतना सा था। तो यहाँ पे टेम्परेचर लिख दिया, यहाँ पे कितना प्रेजेंट है, एब्सोल्यूट humidity क्या हो जाएगा, तो देखो the amount of water vapour in 1 cubic metre of air is the absolute humidity of the air. ये आप लोगे 1 क्यूबिक मीटर, इसमें देखोगे कि कितना है vapour and that is your absolute humidity. ठीक है, क्लियर हुआ, दिस इज क्लियर। नेक्स्ट है, हाँ, अब ये चीज आप लोगों को डी कहते हैं ना, do it yourself. Okay, तो फिर भी मैंने इसका आंसर आपको दिया है, डोंट वरी, चिंता मत करो। लेकिन अगर आप चाहो तो ये आप खुद से ट्राई कर सकते हो। करना क्या है, collect the weather related information from the newspapers for the month of July. जुलाई का जो वेदर रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसका uh, ये टेम्परेचर वगैरह वो कलेक्ट करना है आप लोगों को, एंड फिर यहाँ पर रिलेट करना है difference in the maximum and minimum temperature with humidity. ठीक है, humidity के साथ मैक्सिमम और जो मिनिमम टेम्परेचर है उसे आपको यहाँ पे क्या करना है, कंपेयर करना है। ठीक है, तो ये तो आप लोगों के लिए दिया गया था, एज अ प्रोजेक्ट आप लोग कर सकते हो। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, ये रहा इसका आंसर, मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये टेबल के माध्यम से आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। जुलाई महीने का हमने लिया है और कौन सी जगह का लिया है टेम्परेचर का डिफरेंस, तो यहाँ पे हम देखेंगे ना, तो अगर तो मुंबई का लिया है, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है 2018 जुलाई मुंबई। ओके, तो यहाँ पे टेम्परेचर के बारे में लिखा हुआ है, जैसे जुलाई में आप देख सकते हो हाई टेम्परेचर कितना था, फिर एवरेज हाई टेम्परेचर, उसके बाद यहाँ पे लो टेम्परेचर की बात की गई है, आप देख सकते हो 30 30 29 29 29, फिर यहाँ पे 24 23 26 26 27। यहाँ पे देखो ये क्या है, एवरेज आपका लो टेम्परेचर है। ओके, ये एल ओ डब्ल्यू, यहाँ पे डब्ल्यू आएगा, नहीं लिखा हुआ है, आप लिख लेना। ठीक है, और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे humidity भी बतानी थी, एवरेज humidity लेवल, जिसको हम परसेंटेज में मेजर करते हैं, आप सभी लोग जानते हो। तो इस प्रकार से, यानी आपको ये चार कॉलम्स कितने, 1 2 3 4 5, पांच कॉलम्स तो बनाने ही है। फिर उसके बगल में अब यहाँ पे जगह नहीं थी और इसमें वो आता भी नहीं, इसीलिए देखो मैंने यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, उसके आगे वाला ये कॉलम है, याद रखना एवरेज humidity का। ओके, जिसको हम परसेंटेज में मेजर करते हैं, तो देखो हमने परसेंटेज में लिखा है एवरेज humidity 70.49%, 94.
ज़ीरो सेवन परसेंट तो इस प्रकार से, ठीक है? और फिर यहाँ पे आप लास्ट में ये भी लिख देना कि इस मतलब वेदर रिपोर्ट के अकॉर्डिंग क्या पता चला है, देखिएगा कि जो जुलाई था मुंबई में जुलाई 2018 वो क्या था? Most humid month of the year था, ओके? तो ये था इसका आंसर, आप देख सकते हो। और मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं, मैंने पहले ही बताया है, अभी बता रही हूँ कि आपको, आप ये क्या कर सकते हो, ये आप खुद से कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर तो मैंने ये मुंबई का लिया था, आप कोई एक जगह ले लो और उसके बाद वहाँ का जो टेम्परेचर है ना उसको देखो कि हाई टेम्परेचर कितना है, लो टेम्परेचर कितना है, टेम्परेचर डिफरेंस, उसके बाद humidity निकालिए और फिर उसके बाद आप बताइएगा कि मतलब humidity बताना है वही, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो ये सारी चीजें यहाँ पर बताई गई हैं, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर आपका ये जो चैप्टर है इसके सारे क्वेश्चन आंसर्स हमने देख लिए हैं। इसके अलावा हमने इसका एक्सप्लेनेशन भी देख लिया है, मतलब आपका ये लेसन भी होता है समाप्त, ठीक है। तो बस आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। हम लोग मिलेंगे अभी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलो बाय बाय एवरीवन।